Hello friends, स्वागत है आपका। दोस्त, आज के इस video में हम देखेंगे कि आप purana phone kharidane वाले हैं, ख़रीदने जा रहे हैं तो आपको कौन सेटिंग करनी चाहिए, आपको क्या करना चाहिए फ़ोन के साथ। ओके, होता क्या है दोस्त कि यदि आप किसी से सेकंड हैंड फ़ोन ख़रीद रहे हैं तो उसमें हो सकता है बहुत सारा वायरस हो, वायरस डाल के दे दिया हो, या फिर दोस्त हो सकता है कि अपनी मेल आईडी डाल के दे दे। तो आपको ऐसी कौन सेटिंग कर देनी चाहिए, क्या करना चाहिए फ़ोन के साथ ताकि आपका फ़ोन सेफ हो, सुरक्षित रहे, जब आपके पास आए तो एकदम जैसा नया फ़ोन होता वैसे रहे, ठीक है ना। तो दोस्तों आप यदि भले सेकंड हैंड फ़ोन ले रहे हो, देख लेना है आपका फ़ोन स्मूथ चल रहा है कि नहीं चल रहा है, कोई हैंग वैंग तो नहीं कर रहा है, बैटरी का परफॉर्मेंस क्या है, कम से कम एटलीस्ट इतना तो आपको चेक कर लेना चाहिए। अब बात कर लेते हैं सिक्योरिटी पर्पज़ से। ओके, अब दूसरा है कि दोस्त वो फ़ोन जो सामने वाला दे रहा है आपको, तो आपको पहले चेक कर लेना कि इस फ़ोन में कोई एक्सेस तो नहीं लगा रखा है, यानी कि कोई मेल आईडी तो नहीं लॉगिन है। यदि लॉगिन तो उसे आप हटा दीजिए जितनी बार। बाकी यदि आप एक बार में सब कुछ सही करना चाहते हैं एक क्लिक में एक सेटिंग के साथ, तो कैसे करेंगे? यदि दोस्त आपके फ़ोन में बहुत सारी एप्लीकेशन होती हैं और अलग-अलग जगह अलग-अलग मेल आईडी हो सकता है लॉगिन हो, या फिर दोस्त गूगल अकाउंट में पेरेंटल कंट्रोल ऑन हो, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हो सकता है आपको दिक्कत करें, नहीं आपका एक्सेस जो फ़ोटो वीडियो का एक्सेस है सामने वाले को मिल सकता है इस तरह में, अगर वो आपकी इस पे फ़ोन में मेल आईडी और कुछ सेटिंग करके रख देगा तो। तो आपको क्या करना चाहिए ऐसा ताकि सब कुछ हट जाए, जितना भर फ़ोन में कुछ भी किया गया हो छेड़खानी, वो सब कुछ हट जाए और आपका पुराना फ़ोन एकदम नया जैसे हो जाए। तो दोस्तों क्या करना चाहिए उसके लिए दोस्त आपके पास बस एक ही ऑप्शन होता है कि यदि आप अपने फ़ोन के सेटिंग में जाएंगे और क्या करेंगे वही चीज़ मैं आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है ना। फ़ोन के सेटिंग में चले जाइए, फ़ोन के सेटिंग में जाने के बाद आप यहाँ पर आ जाएंगे और यहाँ पर आने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ पे यदि सैमसंग का फ़ोन यूज़ कर रहे हैं तो आपको अकाउंट एंड बैकअप का ऑप्शन में जाना है। यदि आप रेडमी का फ़ोन या फिर अदर फ़ोन यूज़ कर रहे हैं तो एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर चले जाना है। कुल मिलाकर आपको करना क्या है, यहाँ पर देख सकते हैं फैक्ट्री रीसेट का ऑप्शन मिलता है, आपको यही करना है, ठीक है ना। क्यों दोस्त फैक्ट्री रीसेट करना है, क्योंकि फैक्ट्री रीसेट करने के बाद देख सकते हैं आपका कंप्लीट यहाँ पे लिख के आ रहा है अर्स ऑल डाटा, आपका फ़ोन का कंप्लीट डाटा मिट जाएगा, पूरा फ़ोन का डाटा एकदम डिलीट हो जाएगा, चाहे कुछ भी किया गया हो, सारी मेल आईडी सब कुछ हट जाएगा, सारे वायरस हट जाएंगे, सब कुछ हट जाएगा, एकदम फ़ोन नया जैसे होता है उस तरह से सारी नई कंडीशन में हो जाएगा, कुछ भी नहीं बचेगा। तो इसलिए फ़ोन लेने से पहले पुराना फ़ोन यदि आप ले रहे हैं तो आपको एक बार मोबाइल को रीसेट करना चाहिए। मोबाइल रीसेट करना बहुत ही कंपलसरी है, यदि आप कर देते हो तो आपको किसी भी तरह कोई फ्यूचर में दिक्कत नहीं होगी। Thank you channel visit करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो से हेल्प मिला तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जाएंगे, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है। धन्यवाद।